कट्रीना कैफ और विकी कॉशल की शादी में जादा महमानों को नहीं बुलाया गया है सिर्फ 120 मेंबर्स जो हैं वो इस शादी को अटेंड करने वाले हैं बात करें अगर विकी कॉशल की तो उनकी फैमली तो छोटी है विकी और सनी दो भाई है और ममी पापा है वहीं अगर बात करें काट्रीना कैफ की तो उनकी फैमली बड़ी है काट्रीना कैफ के छे भाई बहन हैं जिसमें छे तो ये बहने हैं इंक्लूडिंग काट्रीना और एक उनका भाई है ये सभी siblings अब काट्रीना की शादी के लिए जैपूर सवाई माधोपूर के उस fort पहुँच चुके हैं कल जैपूर एरपॉर्ट पर काट्रीना के family members को spot किया गया था काट्रीना की family में कौन-कौन है मैं आपको बताती हूँ काट्रीना की mother Suzanne तो British है लेकिन उनके पता कश्मीरी थे मोहमत कैफ उनका नाम था साथ बच्चे इनके हुए जिसमें छे बेटिया और एक बेटा रहा बेटे का नाम सबेस्टियन है बेटिया है काट्रीना कैफ जो आज नामी बॉलिवूड अक्ट्रस है दूसरी बेटी इजा बेल जो काट्रीना की ही तरह आने वाले समय में हमें बॉलिवूड फिल्मों में नजर आएंगी और इजा बेल को अभी से ही लोग जानने लगे हैं सोशल मीडिया पर उनकी अच्छी खासी fan following है कट्रीना की एक और बेहन है नताशा जो की एक जूलरी डिजाइनर है और उन्होंने शादी भी कर ली है बच्चे भी है उनके इसके अलावा क्रिस्टीन नाम की भी उनकी एक बेहन है क्रिस्टीन की भी शादी हो चुकी है और वो हाउस वाइफ है Melissa नाम की एक और बहन है Katrina की जो की एक scholar है और mathematics में बहुत अवल है इसके अलावा Sonia एक उनकी बहन का नाम है जो photographic का काफी शौक रखती है साथ ही एक fashion designer भी है और इन छह बहनों का एक भाई है जोसका नाम है Sebastian जैसे मुंबई में भी अभी Katrina की शादी के दौरान spot किया गया Sebastian एक furniture designer है तो ये है Katrina कैफ की family की details जहां सभी भाई बहन अलग-अलग field में नाम कमा रहे हैं वहीं अगर बात करे Katrina की मदर की तो वो अब social work करती है Katrina की मदर जब बच्चे छोटे थे जब Katrina को समझ नहीं थी तब ही उनके पिता से अलग हो गई थी और बड़ी मेहनत से उन्होंने साथ बच्चों को संभाला Katrina ने अपनी पूरी जदगी अपनी मदर को मेहनत करते हुए ही देखा है यही कारण है कि आज जब Bollywood इंडस्ट्री में सबसे ज़दा मेहनती अक्टुसिस की बात होती है तो उसमें Katrina का नाम सबसे पहले आता है अपनी मदर की तरही Katrina भी काफी मेहनत करती है और काफी कुछ उन्होंने कमा कर अपनी फैमिली को संभाला है तो कह सकते हैं कि जहां विकी कोशल की अपनी फैमिली छोटी है हो सकता है उनकी extended family बड़ी होगी वहीं उनका ससुराल बहुत बड़ा है और जूते छुपाने वाली जो रस्म होगी उसमें विकी की अच्छी खासी जेवे खाली होने वाली है क्योंकि उनकी पांच सालिया औ एक साला उनसे पैसे मागने वाले हैं